कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं prime TV, सच साहस सरोकार।
अभिनेत्री कंगना रनौत ने खार पुलिस स्टेशन में दर्ज कराया बयान, सामाजिक भावना भड़काने का आरोप। लुधियाना कोर्ट ब्लास्ट मामले में केंद्रीय गृह मंत्रालय ने पंजाब सरकार से मांगी रिपोर्ट, राज्य में अलर्ट। आदित्य ठाकरे को जान से मारने की धमकी वाले मामले पर एस I T हुई गठित, विधानसभा सत्र में भी गूंजा मुद्दा। वाराणसी को इक्कीस सौ करोड़ की सौगात देकर पी एम मोदी बोले, गाय गोबर की बात करना कुछ लोगों को गुनाह लगता है। बीते चौबीस घंटों में देश में सात हजार चार सौ पचानवे नए मामले आए सामने, चार सौ चौंतीस मरीजों की हुई मौत। नमस्कार, उत्तर प्रदेश की खबरों में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अनुष्का सिंह। सपा और रालोद की संयुक्त रैली में आगरा उसे में निकाली गई थी। इस संयुक्त रैली में सैकड़ों की संख्या में कार्यकर्ता मौजूद रहे। बता दें कि ये रैली समाजवादी पार्टी के टिकट दावेदार पिंकी त्यागी के नेतृत्व में निकाली गई। इसी के साथ ये भी रैली में रालोद के मुखिया जयंत चौधरी, अखिलेश यादव के जिंदाबाद उनके नारे भी लगाए गए हैं। बाद में खैरागढ़ विधानसभा से दो सौ गाड़ियों का काफिला रवाना हुआ।
चौधरी चरण सिंह की जयंती पर उत्तर प्रदेश में किसान दिवस के रूप में मनाया जा रहा है और इसमें खैरागढ़, आगरा डिस्ट्रिक्ट नहीं पूरे उत्तर प्रदेश से जो जन सैलाब उमड़ रहा है, उससे साफ ये लग रहा है कि भारतीय जनता पार्टी से लोग पूरी तरह से त्रस्त हैं और कम से कम चार हज़ार गाड़ियों के साथ आगरा से जनता जा रही है और पार्टी के लोग जा रहे हैं। पार्टी का मुख्य मुद्दा है, जो लोग समझ नहीं पा रहे हैं उनको समझाना है कि भारतीय जनता पार्टी ने पाँच साल में क्या किया और बारह से सत्रह में जब समाजवादी पार्टी की सरकार रही तो कितने विकास हुए, कितना काम हुआ, सारी योजनाएं इन्होंने बंद कर दी। इस तरीके से भारतीय जनता पार्टी की जो पाँच साल की नाकामी है।
वहीं फरीदाबाद में कनाडा से लौटी एक स्टूडेंट में ओमिक्रॉन का नया वेरिएंट मिला है। स्टूडेंट के पॉजिटिव होने पर स्वास्थ्य विभाग की टीम अलर्ट मोड पर आ गई। ओमिक्रॉन की पुष्टि होने वाली मरीज के संपर्क में आए दो अन्य लोगों की जांच के लिए उनके सैंपल भेज दिए गए हैं। ओमिक्रॉन के बढ़ते खतरे को देखते हुए civil surgeon doctor Vinay Gupta ने लोगों से दोनों डोज लगवाने की अपील करते हुए कहा कि कोविड गाइडलाइंस का पालन जरूर करें और मास्क पहनने का जो है वो खास ध्यान रखें। साथ ही खतरे को देखते हुए लोगों को सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करने के लिए भी अपील की गई।
वहीं कानपुर के नवाबगंज के गंगानगर हाउसिंग सोसाइटी में आई I T के रजिस्ट्रार रहे अधिवक्ता राजा राम वर्मा की गोली मारकर हत्या कर दी गई। हत्याकांड को साजिश के तहत अंजाम दिया गया। करीब एक घंटे पहले बदमाशों ने अधिवक्ता राजा राम को फोन किया था, बोला था कि वह उनके घर आ रही है। वहीं पहुंचकर बदमाशों ने अधिवक्ता को गोली मार दी और बदमाश खुलेआम तमंचा लहराते हुए मौके से फरार हो गए। वहीं इस पूरे मामले में पुलिस जो है जांच पड़ताल में जुट गई है और पुलिस के अधिकारी मौके पर पहुंचे, जहां पर सी सी टी वी के जरिए अपराधियों की धरपकड़ के लिए प्रयास किया जा रहा है।
सात बजे करीब गोली चलाई है।
फिर आपने क्या पुलिस को सूचना दी? कैसे?
नहीं, हमने नहीं दी।
भैया आईडी नीचे करिए, आईडी नीचे करो।
भाई आया था, गेट खोला है, गेट खोला है, पापा ने गेट खोला है। अब कोई यहाँ खड़ा हो या क्या हो, उसने चाहे तुरंत गोली मारी। भाई ने अपनी गाड़ी फेंकी और फेंक के गाड़ी अंदर उठा के फोर व्हील पापा को लेके हम लोग भागे। तब तक मेरी छोटी बहन बाहर आई, हमको चिल्लाया, पप्पी दीदी पापा को किसी ने गोली मार दी। हम लोग ऊपर थे, नीचे भागे, पापा यहीं पे इस गड्ढे के पास पड़े थे। हमने अपना हाथ ये लगा दिया कान में अपना खून बहने के रोकने के लिए, और फिर अपना जो शॉल ओढ़े थी वही हमने गले में लपेट दिया उनके।
देखिए, गंगा नगर कॉलोनी जो है नवाबगंज क्षेत्र में जो पड़ते हैं, वहाँ पे एक राजा राम वर्मा नामक एक व्यक्ति का मर्डर की सूचना मिली थी हमें। ये करीब शाम को सात बजकर छत्तीस मिनट पे हुआ बोल के उनके परिवार कह रहे हैं, लेकिन उनसे कोई कॉल हमें एक सौ बारह या थाने को या चौकी पे नहीं मिला था। लेकिन जो यहाँ के जो आ, कुछ व्यक्ति है उनसे सीधा कॉल आया था, तो उसी के आधार पर हम आए थे। तो ये सूचना सही है। उनके बेटे जो है वहाँ तुरंत, मतलब जब घटना हुई है उसी के बाद तुरंत हलेट सॉरी स्वरूप हलेट ले गए थे और वहाँ पे अभी फ़िलहाल हमें ये इन्फॉर्मेशन मिल रहा है कि।
वहीं बिजनौर में सभी विधानसभाओं की समस्या लेकर समाजवादी पार्टी कार्यालय पर कार्यकर्ताओं ने समीक्षा बैठक का आयोजन किया, जिसमें समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष किरणमय नंदा ने बतौर मुख्य अतिथि के रूप में शिरकत की। कार्यक्रम में सपा के सभी वरिष्ठ कार्यकर्ता अपने साथ काफी लोगों को लेकर ढोल नगाड़ों के साथ पहुंचे हुए थे। बता दें कि किरणमय नंदा लगातार उत्तर प्रदेश के सभी जिलों की विधानसभाओं का समीक्षा कार्यक्रम आयोजित कर रहे हैं। इसके बाद किरणमय नंदा रामपुर की सभी विधानसभाओं में पहुंचे। वहीं कार्यक्रम से पहले कर, प्रेस वार्ता के दौरान भाजपा, कांग्रेस और बसपा पर जमकर निशाना भी साधा गया और पार्टी को मजबूत करने और दो हज़ार बाईस में फिर से अखिलेश की सरकार बनने का भी दावा किया गया।
सड़क पे किसान बैठा रहा था, सात सौ किसान का मौत हुआ, तीन किसान का कानून केंद्र सरकार वापस कर लिया। इस संसद इस संसद का जो अधिवेशन हुआ वही अधिवेशन में मैं पूछना चाहते हैं, ये कितनी बार संसद का अधिवेशन हो चुका है एक साल में, एक बार भी सात सौ किसान का जो मौत हुआ, इसलिए संसद में एक भी शोक प्रस्ताव नहीं लेके आया। ये जो सरकार है ना, ये किसान विरोधी सरकार। किसान केवल मांगा था हमको एम एस पी दो, जो प्रधानमंत्री पार्लियामेंट में घोषणा किया था, उस समय मैं पार्लियामेंट का सदस्य भी थे, जो किसान का दो गुना लागत देंगे, तो दो गुना लागत तो नहीं दिया। जो बीज लेके आया था किसान का अधिकार छीनने के लिए बीज लेके आया था। जब उत्तर प्रदेश का चुनाव आया, पंजाब का चुनाव आया, तब डर गया केंद्र सरकार। जो उत्तर प्रदेश किसान कोई विधायक विधायक छोड़ो, कोई संसद भी इलाका में घुसने नहीं देता है। पंजाब हरियाणा यही हाल हुआ, तब डर गया किसान का बिल वापस कर लिया। और वो तो जानते हैं जुमलाबाजी करते हैं भाजपा। तो किसान उत्तर प्रदेश चुनाव का बाद, पंजाब का चुनाव का बाद फिर ये किसान बिल लागू करेंगे, इसमें कोई एम एस पी का सवाल नहीं रहेगा। एम एस पी लागू करना चाहते हैं तो यही कानून में वो एम एस पी लागू।
वहीं फतेहपुर के इंटर कॉलेज में दो दिवसीय खेलकूद प्रतियोगिता का शुभारंभ हुआ। खेलकूद प्रतियोगिता के शुभारंभ के दौरान छात्र छात्राओं में जबरदस्त उत्साह देखने को मिला और कहा गया कि दो दिवसीय खेलकूद प्रतियोगिता छात्र छात्राओं के सर्वांगीण विकास का एक हिस्सा होगी। आयोजन के मुख्य अतिथि के रूप में ब्लॉक प्रमुख प्रतिनिधि नागेंद्र उत्तम ने मां सरस्वती की तस्वीर पर माल्यार्पण करते हुए दीप प्रज्वलित किया। इंटर कॉलेज के प्रधानाचार्य राजेश कुमार सरोज ने बताया कि पिछले साल कोरोना काल के चलते इन खेलकूद प्रतियोगिताओं का आयोजन नहीं हो पाया था, इसलिए खेलकूद प्रतियोगिता का आयोजन इस वर्ष करवाया गया है। ये विद्या विद्यालय खेलकूद प्रतियोगिता है जिसमें विद्यार्थियों के विकास का भी हिस्सा है।
दो दिवसीय खेलकूद प्रतियोगिता जो विद्यालय में आयोजित की गई है, इससे बच्चे के अंदर जो प्रतिभाएं हैं उसको निखारना और उसके संपूर्ण व्यक्तित्व के विकास के लिए शारीरिक, मानसिक, बौद्धिक विकास के लिए जो पाठ्य सहगामी क्रियाकलाप होते हैं, खेल उसमें एक प्रमुख अंग है। और यही उद्देश्य है कि बच्चे का सर्वांगीण विकास हो, वो देश के भविष्य के लिए अच्छे आदर्श नागरिक के रूप में समाज और राष्ट्र की सेवा करें। यही इसका प्रमुख उद्देश्य है कि बच्चे अपना सर्वांगीण विकास करते हुए देश राष्ट्र।
वहीं ताजनगरी आगरा में दबंगों के हौसले बुलंद होते दिखाई दे रहे हैं और इसी चक्कर में एक युवक को बाइक न देना भारी पड़ गया, जहां पर दबंगों ने अपनी दबंगई के बल पर बाइक को छीन लिया और युवक पर जानलेवा हमला बोलते हुए उससे पैसे भी छीन लिए। युवक की पिटाई के बाद दबंग मौके से फरार हो गए। वहीं इसी पूरे मामले में पीड़ित परिवार की तहरीर पर फिलहाल केस दर्ज कर लिया गया है। पुलिस का कहना है कि कार्रवाई के तहत दबंगों को जल्द ही गिरफ्तार कर लिया जाएगा।
हम लोग काम शाम के टाइम काम पे गए थे तो मेरी गाड़ी छीन ली थी उधर से। मेरी मैंने कभी कभी मेरी हाथापाई हुई थी, मारपीट हो गई थी।
किन लोगों ने आपकी गाड़ी छीनी और कहा?
जग्गो और समीर और उसके साथ ही और थे दो जने, वो मैंने देख नहीं पाए थे। मैंने वो
कहाँ कहाँ के निवासी हैं ये जग्गू?
ये गांव में होता के सर।
अगली खबर संभल से है, जहां पर गोदाम में नकाब लगाकर करीब डेढ़ लाख की चोरी की गई है। संभल के इस्लाम नगर रोड के बहजोई एस आई पेट्रोल पंप के सामने चंद्रपाल की डी जे की दुकान है। गोदाम में डी जे का सामान रखा हुआ था, जिसमें से स्टेबलाइजर, बेस, स्पीकर समेत कई सामान चोरी कर लिए गए हैं। सूचना पर पहुंची पुलिस फिलहाल पूरे मामले की जांच पड़ताल में जुट गई है।
डीजे की दुकान ही मैंने बढ़ा के चला गया और वहाँ में मतलब चोरी हो गई, पीछे कुएं लग गया।
अच्छा फिर? अच्छा अच्छा, कितने की चोरी हो गई?
ऐसे समझो डेढ़ की, डेढ़ से वो डेढ़ से ऊपर की है।
अच्छा, तो आपने पुलिस को सूचना दी थी?
हाँ, सूचना दी।
अच्छा, पुलिस आई थी मौके पर?
हाँ, आइए। अब।
अगली खबर BALIA से है, जहां पर बीजेपी विधायक सुरेंद्र सिंह ने दरोगा के खिलाफ अपनी सरकार में ही वो धरने पर बैठ गए हैं। लालगंज बाजार में दो मुसलमान आपस में लड़ गए थे। वहीं दबंग मुसलमान गुप्ता परिवार के घर पर लगभग पांच लोगों को बुरी तरह से पीट दिया गया। घटना की जानकारी होने पर दोकटी पुलिस मौके पर पहुंची और मौके पर घायल परिवार के को ही आरोपी बना दिया गया। वहीं नाराज विधायक दरोगा के खिलाफ कार्रवाई करने के लिए धरने पर बैठ गए। वहीं फर्रुखाबाद में भाजपा मंडल महामंत्री के साथ दरोगा ने अभद्रता की। वहीं सूचना पर भाजयुमो प्रदेश अध्यक्ष ने थाने का घेराव किया। भाजयुमो प्रदेश अध्यक्ष ने पुलिस कर्मियों को कार्यशैली सुधारने की चेतावनी दी। कहा कि कार्यकर्ताओं का उत्पीड़न न किया जाए। एस पी ने दरोगा राजेश कुमार का तबादला भी फिलहाल करा दिया है।
ये एस ओ साहब ने आश्वस्त किया है और गलती भी मानी है कि अगर इस प्रकार की कोई बात हुई दोबारा पुनरावृत्ति नहीं होगी और उच्च अधिकारियों को भी बताया जाएगा अगर इस प्रकार के असामाजिक तरीके से व्यवहार करने वाले लोग हैं तो उनको थाने में नहीं रहने दिया जाएगा।
दोबारा ऐसी पुनरावृत्ति नहीं होगी।
हाँ,
इसे इन लोगों के लिए क्या कार्रवाई?
अब वो आने वाले समय में आपको पता लग जाएगा।
अपराध और अपराधियों पर अंकुश लगाने के लिए सहारनपुर पुलिस का अपराधियों के खिलाफ ऑपरेशन क्लीन अभियान लगातार जारी है और बीते दस दिनों में सहारनपुर पुलिस ने मुठभेड़ के दौरान करीब बाईस से ज्यादा शातिर अपराधियों को गिरफ्तार कर उन्हें जेल भेज दिया है। पुलिस ने ऑपरेशन क्लीन के दौरान शातिर गौ तस्करों, लुटेरों, नशा तस्करों के हथियार तस्करों को मुठभेड़ के बाद फिलहाल गिरफ्तार किया और इनके पास से तमंचे, कारतूस, नशीले पदार्थ भी जब्त किए गए हैं। सहारनपुर में क्राइम फ्री माहौल देने के लिए पुलिस दिन रात अपराधियों की धरपकड़ में जुटी हुई है। बदमाशों के साथ हुई मुठभेड़ में पुलिस को कई बार गोलियों का भी सामना करना पड़ा, मगर पुलिस की टीमों ने साहस का परिचय देते हुए अपराधियों को उनके आखिरी अंजाम यानी जेल की सलाखों के पीछे भेज दिया है। सहारनपुर पुलिस की अपराधियों के खिलाफ इस मुहिम की यूपी सरकार ने भी सराहना की, जिसके चलते सरकार की तरफ से विभिन्न घटनाओं का खुलासा करने पर दस दिनों में सहारनपुर पुलिस को ढाई लाख से ज्यादा का इनाम भी मिल चुका है।
सहारनपुर में लगातार अपराधियों के विरुद्ध कड़ी कार्रवाई की जा रही है। अभी आप पिछले दस दिनों में देखेंगे तो कम से कम बाईस अपराधी मुठभेड़ के दौरान गिरफ्तार हुए हैं और उनको जेल भेजा गया है। और इसमें अगर इन अपराधियों का क्रिमिनल हिस्ट्री देखेंगे तो इसमें गोकश भी रहे हैं, इसमें स्मैक के सौदागर भी रहे हैं, कुछ लुटेरे भी रहे हैं जो अभी कुछ दिन पहले एक व्यापारी को दिन दहाड़े लूट किए थे, उनके साथ उनको पकड़ा गया, उनके साथ लूट का पैसा बरामद किया गया है।
वहीं सहारनपुर के थाना नकूड़ पुलिस ने मोहल्ला सुजातपुरा में बैंक कर्मी से हुई लूट की घटना का सफलता से अनावरण कर दिया है। इसी में उन्होंने बताया कि लूट में शामिल तीन शातिर लुटेरों को पुलिस ने मुठभेड़ के बाद गिरफ्तार कर लिया। साथ ही लुटेरों के कब्जे से लूटी गई नकदी, टैबलेट, मोबाइल फोन और अवैध असलाह कारतूस भी बरामद किया गया है।
ये थाना नकुड़ क्षेत्र में बीस तारीख की घटना है, जिसमें चार अज्ञात बदमाशों द्वारा एक बंधन बैंक के कर्मी हैं, उनसे सुबह लूट की गई थी, जिसमें कि इनकी इनके लैपटॉप, मोबाइल और इनसे तकरीबन बत्तीस हज़ार रुपये की लूट हुई थी। इसमें वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक महोदय द्वारा टीम तीन टीमों का गठन किया गया था, साथ में सर्विलांस टीम को भी लगाया गया था और उसी में सफलता हासिल हुई है नकुड़ टीम को। इसमें हम लोगों ने तीन जो है अभियुक्त गिरफ्तार कर लिए हैं और इसमें अभी जो इनके पास से बरामदगी हुई है उसमें ये इनके पास से जो रकम इन्होंने लूटी थी बत्तीस हज़ार की, वो रकम हम लोगों ने पूरी कर ली है। एक जो मोबाइल गया था, टैबलेट गया था।
वहीं मैनपुरी के थाना बेवर क्षेत्र में बुजुर्ग व्यापारी की हत्या कर दी गई। बुजुर्ग का शव बिल्डिंग मटेरियल की दुकान में मिला। पुलिस के अनुसार धारदार हथियार से बुजुर्ग की हत्या की गई है। सूचना पर पहुंची थाना पुलिस ने घटना स्थल की छानबीन की और कार्रवाई करते हुए शव को फिलहाल पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया। पुलिस अभी मामले की जांच पड़ताल में जुटी हुई है। दूसरी तरफ बुजुर्ग की हत्या से परिवार में कोहराम मचा हुआ है।
दर्द होता है तो सवेरे निकले, मतलब घर इंग्लिश की लैटरिन वाली खड़े हो गए, शर्म लगते नहीं जाके हमारे सवेरे छह बजे ला उठा ले जाओ करता हूँ, बात सात हम रोज सात बजे आते तो शटर आधो खुलो या नहीं तो खुलो में तो पैसा हिसाब कर जाते हैं सवेरे एक टाइम तो खोल देते हैं। तो शटर चुकाओ और खून देखो, मैंने सुबह घर फोन करो पुलिस वाले किसी का नंबर नहीं था हमारे पास। अब पुलिस का फोन करवा तो आधा घंटा बाद पुलिस आई।
घटना को लेकर आपको क्या लग रहा है?
कोई जान कोई हमारा कोई दुश्मन ही नहीं है साहब।
ये प्रकरण थाना बेवर का है। यहाँ ग्राम रसूलाबाद के श्री आशाराम दुबे जो अपनी दुकान में ही रहते थे, आज बीती रात्रि किसी समय इनकी धारदार हथियार से चोट पहुंचाकर मृत्यु कारित कर दी गई है। इस संबंध में मौके पर थाना बेवर की पुलिस है, सी ओ भोगांव साहब हैं, मैं भी हूँ। मृत्यु के कारणों की जांच की जा रही है।
दर्द होता है तो सवेरे निकले।
वहीं तेईस दिसंबर को भारत के पूर्व प्रधानमंत्री स्वर्गीय चौधरी चरण सिंह की राष्ट्रीय लोकदल पार्टी के कार्यकर्ताओं ने उनकी एक सौ उन्नीसवीं जयंती मनाई। कार्यक्रम में रालोद पार्टी के कार्यकर्ताओं ने पहुंचकर स्वर्गीय चौधरी चरण सिंह की तरफ से किसानों और देश की जनता के हित के लिए किए गए कार्यों के बारे में जानकारी दी। कई किसान आंदोलन में शहीद हो गए हैं। कार्यक्रम में राष्ट्रीय लोकदल पार्टी के पदाधिकारियों सहित कई अधिकारी और कार्यकर्ता वहां मौजूद रहे।
आज पूर्व प्रधानमंत्री श्रद्धेय चौधरी चरण सिंह जी की सियान मसीहा की आज एक सौ उन्नीसवीं जयंती है। पूरा देश के साथ साथ राष्ट्रीय लोकदल आज इस दिन को प्रत्येक वर्ष किसान दिवस के रूप में मनाता है। राष्ट्रीय लोकदल जनपद सहारनपुर भी आज एक सौ उन्नीसवीं जयंती चौधरी साहब की मना रहा है। इसी परिप्रेक्ष्य में चौधरी साहब के पूरे जीवन पर प्रकाश डाला जा रहा है। मेरे साथ पूर्व विधायक हमारे ठाकुर वीरेंद्र सिंह जी बैठे हैं, चौधरी चरण सिंह जी के साथ जिन्होंने काम किया है चौधरी बख्तावर सिंह जी मेरे साथ बैठे हैं। इन लोगों से हम उनके जीवन की कुछ गाथाएं सुन रहे हैं, उनके क्या प्रिंसिपल थे, क्या उनके उद्देश्य थे, कैसा उनका राजनीति करने का क्या तरीका था, कैसे वो किसान की राजनीति, एक बड़ा मशहूर मकूला है कि चौधरी साहब कहा करते थे कि देश की खुशहाली का रास्ता खेत और खलियान से होकर गुजरता है।
श्रद्धेय किसान मसीहा चौधरी चरण सिंह जी की जयंती पूरा देश, किसान, मजदूर पूरे हर्षोल्लास के साथ पूरे देश के अंदर मना रहे हैं। उसी कड़ी में आज हम राष्ट्रीय लोकदल जनपद सहारनपुर की इकाई यहाँ सहारनपुर में मना रहे हैं। प्रतिमा पर हवन यज्ञ करके माल्यार्पण करके मूर्ति पर आए हैं और यहाँ पंजाब होटल में अब विचार गोष्ठी का आयोजन किया जा रहा है। और साथियों, इसी कड़ी में हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष माननीय जयंत चौधरी जी और समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष माननीय अखिलेश यादव जी अलीगढ़ के इजलास में बहुत बड़ी विशाल जनसभा करके चौधरी साहब को श्रद्धा सुमन अर्पित कर रहे हैं। वहां पर धूमधाम से जयंती मनाई जा रही है। साथियों, जब राजनीति बड़े घरानों के अंदर कैद होकर के रह गई थी, उस जमाने में चौधरी चरण सिंह जी ने गांव गरीब देहात के लोगों को राजनीति से जोड़ने का काम किया और जिनकी आवाज कोई नहीं उठाता था उसकी आवाज को उठाने का काम विधानसभा और पार्लियामेंट के अंदर करने का काम किया। साथियों, स्वर्गीय चौधरी चरण सिंह जी ने जमींदारा खात्मा करके, चकबंदी कानून बना के, नाबार्ड की स्थापना करके, पटवारी राज का खात्मा करके, अट्ठारह हजार पटवारियों लेखपाल की नियुक्ति करके और उसमें अट्ठारह परसेंट अनुसूचित जाति को कोटा दे करके।
बिजनौर के विनियमित क्षेत्र में जे ई का रिश्वत लेते हुए वीडियो सोशल मीडिया पर तेजी के साथ वायरल हो रहा है, जहां जे ई विपिन गुप्ता पाँच सौ के नोटों की गड्डियों की रिश्वत लेते हुए दिखाई दे रहे हैं। वीडियो को लेकर जानकारी दी जा रही है कि दो मिनट बारह सेकंड के इस वीडियो में एक शख्स बाइक पर कैमरे से वीडियो बनाता हुआ दिखाई दिया, जहां पर कलेक्ट्रेट स्थित विनियमित क्षेत्र में ऑफिस में वो पहुंचा और वहां पर मौजूद जे ई विपिन गुप्ता को पाँच सौ के नोटों को देता है, जहां पर नोट देने वाला शख्स और पैसे देने की भी बात करता है। उनका कहना है कि अगर प्रशासन के खिलाफ कार्रवाई करने में उन्हें बुलाता है तो वह जे ई के खिलाफ रिपोर्ट भी दर्ज कराने को तैयार है। तो वहीं एस डी एम सदर विक्रमादित्य सिंह मलिक का कहना है कि मामला संज्ञान में आ गया है, जांच कराकर जे ई के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी।
ये विनिमय क्षेत्र बिजनौर का जे ई हैं विनिमय विपिन गुप्ता,
अच्छा।
ये उनकी वीडियो है। और उन्होंने मेरे से दो लाख रुपए की डिमांड करी थी कि तुम्हें मैं लाइसेंस जो है तुम्हारा मैं बड़े उसका कर दूंगा जिस तुम किसी भी नक्शे में मोहर लगा सकोगे। मेरा काम बिजनौर में नक्शे बनाने का काम है मेरा, तो उसमें उस मकान का नक्शे बनाने का काम है, लेकिन उसमें कुछ हमारा क्राइटेरिया देखा कि इतने कवर एरिया से ऊपर हम नक्शे पर मोहर नहीं लगा सकते।
क्या काम करते? अच्छा, मकानों के और दुकानों के नक्शे बना। अच्छा।
तो इसने मेरे को लालच दिया कि कहा कि बोले मैं तुम्हें लाइसेंस तुम्हारा बड़ा कर दूंगा और मुझे दो लाख रुपये दे दो।
अच्छा।
तो मैंने इसको डेढ़ लाख रुपए दिए, ये इसने मेरे से दो लाख मांगे तो मैंने इसको डेढ़ लाख रुपए दिए।
हम्म।
उसके बाद भी इसने मना करा मेरे से, तो मैंने इसको फिर पचास हज़ार रुपये और देने के लिए हमें कहते वो मैंने पचास हज़ार भी इसको दे दिए, लेकिन ये फिर भी जो है मेरा काम नहीं कर रहा है, मेरा काम नहीं करा इसने अभी तक भी।
देखिए, कल शाम लगभग साढ़े छः सात बजे आ, किसी आ, ने ये हमारे संज्ञान में लाया कि ये वीडियो वायरल हुआ है जे ई विनियमित क्षेत्र श्री गुप्ता का आ, अवैध धन लेते हुए। तो इसमें तुरंत पहले इनका स्पष्टीकरण मांगा गया और अपने स्पष्टीकरण में इन्होंने ये बताया गया कि ये वीडियो जो है, ये जो प्रकरण है, ये लगभग दो साल पहले का है, अर्थात मेरे ज्वाइनिंग के पूर्व का ये प्रकरण है। और इसमें इन्होंने कहा गया कि जो भी तथ्य हैं ये अपना लिखित स्पष्टीकरण देंगे, लेकिन इन्होंने साक्ष्य उपलब्ध कराया कि पिछले दो साल से कैसे इनको ब्लैकमेल किया जा रहा था। जब दूसरी जो कंप्लेंट करने वाले हैं श्री वर्मा जी, जब उनसे बात करी गई तो उनके द्वारा ये बताया गया कि इनका लाइसेंस जो है वो एक्सटेंड करने के लिए ये पैसे लिए गए थे और ना पैसे भी ले लिए गए और काम भी नहीं किया।
वहीं अगली खबर औरैया से है, जहां आबकारी आयुक्त उत्तर प्रदेश के आदेशों का अनुपालन में प्रदेश भर में अवैध शराब के निर्माण और कारोबार के विरुद्ध अभियान चलाया जा रहा है। विशेष प्रवर्तन अभियान के तहत जिलाधिकारी सुनील वर्मा व पुलिस अधीक्षक अभिषेक वर्मा के निर्देश पर जिला आबकारी अधिकारी के निर्देश पर अवैध शराब के संदिग्ध स्थल बनारसी दास मोहल्ला में आबकारी टीम व पुलिस की संयुक्त टीम के द्वारा दबिश दी गई। उपस्थित जनसमूह को आबकारी निरीक्षकों ने मोबाइल नंबर उपलब्ध कराए। आबकारी विभाग के ज्ञानेंद्र नाथ पांडे ने जानकारी देते हुए बताया कि अभियान आगे भी इसी प्रकार से जारी रहेगा। और इसी के साथ उत्तर प्रदेश की खबरों में फिलहाल इतना ही। देश दुनिया की बाकी की तमाम खबरों के लिए आप बने रहिए prime tv के साथ। नमस्कार।
आप देख रहे हैं prime tv, सच साहस सरोकार।